इमेस वर्ड में जो फाइल बनता है ठीक है जरह आप लोग बताईए कि उसका एक्स्टेंशन क्या होता है बताओगे आप लोग उसका एक्स्टेंशन क्या होता है अभी मेरे कम्प्यूटर में एक्स्टेंशन सो नहीं कर रहा है मैं सो करा लेता हूँ तो बताईए आप लोग कि जो बनता है इमेस वर्ड में फाइल उसका एक्स्टेंशन क्या होता है नहीं पता है नहीं पता बता यह बताना ही नहीं चाहते .docx एक किसका होगा एक्स्टेंशन जो 2003 के उपर होगा 2003 का एक्स्टेंशन होगा डी ओस्टेंशन ठेक एक्जाम में वाइवा में पूछ लिया जा सकता है और एक्सल में जो बनेगा फाइल उसका क्या एक्स्टेंशन होगा एक्स एल एस और 2003 में जो बनेगा उसी का होगा एक्स एल एस ठीक है जो 2003 का से उपर का होगा जैसे साथ का और या उससे उपर का तो उसका होगा एक्स और जो 2003 से जो उपर होगा जैसे साथ या उसके उपर तो इसमें भी एक सुगा जो आपको यहाँ पर दिख रहा है दिख रहा है तो भूलोगे नहीं नहीं भूलना ना चलो नहीं भूलोगे तो अच्छी बात है ठेप चलो कहां तक हम लोग देखे थे कल यह वाला ना यह वाला भी होजे गया था इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यह खूलेगा ठेख है इस पर भी मैं क्लिक करूँगा तो यह अलाइमेंट खूलेगा इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यह नंबर खूलेगा ठेख है एक कुछ styling वगर है तो चलिए इसको देखते हैं क्या है यहाँ पर मैं कुछ लिखा ऐसे किया यह आ गया ठीक है डिलिट मारा कुछ ऐसे लिखा यह आ गया ठीक अब ऐसा आ गया ही मज़ा नहीं आ रहा है मेरे को मैं क्या करूँगा नमबर कर दूँगा तो नमबर में जैसे किया तो यह ऐसा दिखाई देने लगा ठीक है करेंसी में कर दूँगा तो यह ऐसा दिखाई देने लगा आपको दिख रहा है यह डॉलर साइन आ गया ठीक है आप चाहोगे तो हट जाएगा हो एकांटिंग मैं क्लिक करूँगा तो ऐसा होगा ठीक है डेट है डेट तो अभी मैं एकाउंटिंग रहने देता हूँ इसमें आता हूँ और डेट इंसर्ट मैं कर दिया कंट्रोल शिफ्ट और फिर क्या दबाया था बता रहा हूँ कंट्रोल दबाया शिफ्ट दबाया ठेक है फिर ये बटन दबाया ये वाला बटन ठेक control दबाया फिर shift दबाया फिर ये बटन दबाया इसको क्या बोलते है semi colon ठेक है semi colon वाला बटन दबाया तो आ गया ठेक है फिर control के साथ उसी semi colon वाला जो बटन था ना उसी पर मैं प्रेस्किया तो यह date भी आगया यहाँ पर, पर तुछ date इंसर्ट करने का shortcut button है। ठीक है। तो आप जो है, याद रखना इन सब को अब sort date में कलिक करूंगा तो यह ऐसा है गा। long date में click करूंगा तो यह इतना बड़ा हो गया। ठीक है। यह time टाइम है ताइम पे क्लिक करूंगा तो यह तो ताइम हाई है तो और का होगा ठीक है यह परसेंटेज वगर हमें है ठीक है अब इसी पर मैं आऊंगा और इसो कर दूंगा सिंपल टेक्ष्ट ठीक है ऐसा तो यह जो है ऐसा हुग गया ठीक ऐसा हुगा यह जैनरल है तो यह कुछ जो है फॉर्मेट्स हैं तो यह तो उमीद है कि कुछ समझ में आया होगा आपको फिर से यहां कुछ लिखता हुगा है ठीक है और यहां पर ऐसा आ रहा है तो यह तिफ्ट फॉर्मेट में है ठीक है convert कर देंगे तो number format में convert हो जाएगा ठीक है जैसे यह वाला देखो time format में है ठीक है इसको मैं कर दिया general या फिर इसको कर दिया मैं take ठीक है फिर इसमें कुछ number डालूँगा ऐसे और enter मार दूँगा तो यह देखे पूरा वो number मुझे दिखाई दे रहा है ठीक है अब मैं यहाँ पर आऊँगा फिर ignore error करूँगा error आ रहा है कि यह तो number है जी तो number stored as a text इस पर click करूँगा तो यह number है इसको text के रूप में store करो ऐसा बूभ बोल दूँगा convert कर दूँगा तो यह number हो जाएगा जनरल format हो गया तो ऐसा हो गया ठीक है जी आते हैं थोड़ा सा इस number वाले में नंबर किया तो यह आ गया ठीक है यह वाला है यह बोल रहा है increase decimal यह देखो यहाँ पर decimal बढ़ने लगा ना और फिर इसी में पर click करूँगा तो बढ़ेगा इसी में फिर इसा क्लिक करूँगा तो गहटेगा ठीक है मैं इसमें आऊँगा तो देखे बहुत सारा इसमें भी यहाँ पर formatting पुरा दिख रहा है ठीक है general format ऐसा होगा number format कर दूँगा number में तो ऐसा होगा कि कितना decimal place होना चाहिए तो zero use कर दूँगा separate hundred से तो separate कर देगा जैसे यहाँ पर दिख रहा है currency में कर दूँगा तो बोल रहा है currency कौन सा ठीक है कि R वाला होगा मैं बोलते था हूँ R वाला होगा या फिर INR Indian currency कर दूँगा तो Indian currency हो जाएगा कर दूँगा OK तो यहाँ पर आ गया INR फिर currency के साथ ठीक है इसमें क्लिक करूँगा तो बहुत सारा आएगा currency वाला मैं देखिए यह option आएगा ठीक है तो यह सब जो है format ठीक है ना मैं इसी में और कुछ लिखा यह INR हो गया percentage में क्लिक कर दूँगा तो यह % में दिखाने लगा इसी को ठीक है तो यह यही सब है बाकी इसमें कुछ है नहीं number डाना इसमें ऐसे है ठीक है इसमें आया बोल दिया कॉमा से separate करो जी तो यह कॉमा कॉमा से separate कर दिया तीन-तीन में ठीक है यह काउंटिंग है यहां पर symbol में ननन है अब do place यहां पर 0 है ठीक है यहां पर मैं बढ़ा दूँगा तो place यहां पर देखे बढ़ रहा है इसको मैं कर दूँगा तो यह खतम हो जाएगा यह देखे खतम हो गया ठीक है तो यही सभाई इसका alignment का मतलब वही है कि top से कितना होगा, vertical bottom से क्या होगा, tick trap होगा या नहीं होगा, यह tick trap यही वाला है न, यह वाला, merge cell, shrink to fit, ठीक है, tick का direction कि दर होगा, contact होगा, left to right होगा, right to left होगा, यहाँ उसके बाद यहाँ से भी आप चाहो तो ऐसे कर लो, यहाँ से भी आप text को चुन सकते हैं, ठीक है, यह font है, यह number का formatting है, यह border का styling है, ठीक है, feel effect में click करूँगा, तो यह तरह का effect आजाएगा, यह वही वाला, उसी type का effect बनेगा, जो कि आपके उसमें था, MS Word में था, ठीक है, उसके बाद यह production है, protection, protection, protection को मैं थोड़ी धेर में बता दूँगा, या बाद में बताऊँगा, थोड़ी बाद में, जब इसका जरुरुत में लाऊँगा, ठीक है, तो यही जो है फर्मेटिंग है, एक फर्मेटर देख लेते हैं, ठीक है, आजाता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे अधार नंबर ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ ऐसे, अधार नंबर कितने अंका होता है, इसको यह बताऊँगे, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, नहीं, यह कितना नंबर है, बताऊ जरा कोई, नंबर मैं कर देता हूँ इसको मैं, और कर देता हूँ इसको खता हूँ, यह यह क्या बारंग हो गया, पक्का, आख बंद करो, मैं थोड़ा सा बदलाओ करो, लेकिन गिनों के तब ही पता चलेगा ना, ऐसे तो पता नहीं चलेगा, ठीक है, मैं राइट क्लिक करता हूँ, या फिर यहां पर आ जाता हूँ, और मोर, फॉर्मेट्स नंबर, यहां कुछ है कस्टम फॉर्मेट्, ठीक है, यहां पर मैं आता हूँ, और चा कर रहा हूँ, एक, जो, ठीक, कर दिया, ओकी, ठीक, यह जो है ना, इसको मैं ऐसे पकड़ के खीच लूँगा, खीचने वाला भी तो बताया नहीं हूँ आप लोगको मैं, बाद मैं बता दूँगा, बाद मै ठीक है, मैं जब पकड़ के खीचा तो खाली सब में फॉर्मेटिंग भरा गया, ठीक है, अब यह देखिए, पता चल गया यहां पर, यू, नाई, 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 यह तो चीटिंग किया है, ठीक है, एक, दो, तीन, जाए, पांचे, साथा, दो, दो, यार, वारा, ठीक है, तो आगया है, इस्पेसल फॉर्मेटिट में, ठीक ना, तो, आप इस तरह से कस्टम फॉर्मेट भी बना सकती हो, ठीक, इसमें वैलिडेशन वोगर भी लग जाएगा, यहां इधर डेटा वैलिडेशन वोगर में आके, ठीक है, इधर, लेकिन मैं अभी वहां पर नहीं आ तो इस तरह से आप कस्टम फॉर्मेट भी बना लोगे, ठीक है, जैसे मान लो कि मैं क्या चाहरा हूँ कि इसके जिगा पर इस्पेस हो जाए, ठीक है, कर दिया, ओके, तो इस्पेस आ गया, अब इसको नीचे भी पकड़ के खींच लिया, तो कर दूगा, ओनली फॉर्मेट तो इस्पेस आ गया, तो अब चार-चार कड़ी थे, तो चारतिया बार अगिना गया, गिन लिया ना, तो यही है, जो है, कुछ कस्टम फॉर्मेट भी चाहोगे, तो आप अपने से बना लोगे, इसे बहुत सारा फॉर्मेट से, ठीक है, अपने जरूरत के अपार्डिंग आप बना सकते हो, ठीक है, टेक्स्ट है, इस पेसल में क्या होगा, पिन कोड होगा, या मोबाइल नंबर होगा, सोसल सिक्यॉर्टी नंबर होगा, ऐसा होगा, सेम्पल में यह दिख रहा है आपको, ठीक है, तो यही सब है उसमें, साइन्टिफिक में यह है, फंक्शन, हम लोग आगे चलके कुछ बनाएंगे इसमें प्रोजेक्ट से या फिर कुछ कहलो कुछ परमेट्स हो गरा बनाएंगे ठीक है तो हमें और यह चीजें जो है कलियर समझ में जो है आएगा ठीक है तो आगे चले उसके बाद मैं यहां पर टेबल बनाने के लिए कुछ नाम लिखता हम नेम, क्लास, एड्रेस, मोबाइल, अधार, नमबर, और क्या लिख दो इन सब को ऐसे सेलेक्ट किया ठीक है यहां पर यहां से आके ऐसे यहां नेम पर आया, कंट्रोल, सिफ्ट दबाया और राइट एरो पर क्लिक किया तो यहां पर आया फिर राइटेरों पे क्लिक करूँगा तो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा आखरी तक ठेक लेकिन मेरे को पूरा चाहिए नहीं तक चाहिए ठेक है और यहाँ पर स्टाइल में जाऊँगा ठेक है तो यहाँ पर यह बोल रहा है कि कुछ टेबल एक कंडिशनल फॉर्मेटिंग है कंडिशनल फॉर्मेटिंग को इसके बाद पढ़ेंगे पहले इसको देख लेते हैं इस पर मैं क्लिक किया तो बहुत सारा यहाँ पर बाई डिपोर्ट जो ए टेबल आ गया ठेक है मेरे को यह टेबल जो है पसंद है मैं इस पर क्लिक कर दिया ठेक है माई टेबल हैज हेडर ठेक है यह कर दूँगा ठेक है इतना बड़ा हो गया ओके कर दिया तो यह देखिए यह बन गया टेबल आप इसमे मैं कुछ डेटा रखता जाओंगा ऐसे अब जैसे टैप टैप मारूंगा तो यह अपने आप बन रहा है टेबल ठेक है प्रिव्यू करों तो यह देखिए यहांपे है ठेक है यह देखिए यह वाला गान देख रहा है किनारे इसको पकड़ के नीचा खे्चओंगा तो टेबल ochre बadow ड़न जाएगा इसको पकड़कर ऊपर ले जाओंगा तो टेबल डिलीट हो जाएगा यह देखिए यह आप टेबल में नहीं है यह ब्लैक्त तो यह ब्लैंक आयागा यह देखिए है ब्लैंक आगया ठीक है तो यह जाई कुछ फॉर्मेटिंग्स है जो है ठीक है उसके बाद न्यू टेबल स्टाइल ठीक है इसमें क्लिक करूँगा तो बोलेगा कि भाई तुम अपने से कुछ टेबल डिजाइन कर लो मेरे को अभी डिजाइन करने का एक्छा नहीं है वो नहीं जरूरत है तो मैं नहीं कर रहा हूँ लेकिन आप ऐसे कर सकते हो ठीक है इसमें इंसर्ट करूँगा तो इंसर्ट हो जाएगा डिलीट करूँगा तो डिलीट हो जाएगा ठीक है मैं इंसर्ब को क्या करता हूँ राइट क्लिक करके डिलीट हो ठीक है एक क्वेस्चन है ठीक है आप मान लो कि एकसल में दोसो चपन कॉलम होते हैं और दोसो चपन रो होते हैं ठीक है 2003 के according में बात करूं, 7 में, 10 में, उससे उपर में तो ज़्यादा होता है लेकिन 2003 के एक सल में 256 कॉलम होता है, 65536 रो होता है ठीक है? तो यहाँ पे मैं आया, right click किया, एक ठो कॉलम डिलेट कर दिया या फिर यहाँ पे आया, right click करके एक ठो कॉलम डिलेट कर दिया अब कितना होगा रोया कॉलम जरा आप लोग बताईए कितना होगा? डिलेट कर दिया एक ठो और चाहे ऐसे एक ठो इंसर्ट कर दिया, फिर एक ठो इंसर्ट कर दिया दूठो insert कर दिया एक ठोड़ दिलीट करने के बाद तो बढ़ गया होगा पक्का परना चाहिए ऐए भाई मैं insert कर दिया न एक ठोड़ कॉलम insert तो हुआ न नहीं दिखा insert दिखा रहा हूँ अच्छा ए देखिए है right click किया कर दिया insert ठीक तो इधार insert हो गया यह वाला इधार आ गया तो insert हो गया न तो बताव आप कि insert कर दिया तो अब कितना कॉलम जी पता नहीं आप इतना इतना होगा कईसे भाई insert तो कर रहा हूँ न हाँ बात सही है कि नहीं row का संख्या बढ़ेगा नहीं कॉलम का संख्या बढ़ेगा ठीक डिलीट करते हैं तो क्या होता है और insert करते हैं तो आखिर होता क्या है डिलीट करने पे तो डिलीट हो जाता है न यह देखिए किया राइट लिक किया और कर दिया डिलीट तो डिलीट हो गया न नहीं जी दिलीट करने पे नहीं दिलीट होता है इंसर्ट करने पे नहीं एक नए इंसर्ट होता है ठेक तो क्या होता है 컨्ट्रोल दबाओंगा राइट अरो दबाया आगे आखरी में अब ये लैीत है कड़ गया तो हम इसका चाल नोद करें class continue रखें या pause करके छोड़ देता हूँ थोड़े देर के लिए अब आने लगा प्रोजेक्टर वेवे के लिए चलिए तो सत्य यह है कि insert करने पर नहीं column insert होता है नही delete करने पर column या रो delete होता है ठीक है लेकिन सत्य तो यह भी है जी कि हमने देख लिए आवे होता यह है कि आखरी का जो रो या column है insert करने पर आखरी वाला निकल के शुरू में जाके insert हो जाता है और फिर delete करने पर शुरू वाला जो column हम delete करते हैं जो column या रो वो आखरी में जाकर के insert हो जाता है ठीक इसका आप लोगों प्रमार चाहिए चलिए प्रमार चाहिए तो मैं दे रहा हूँ यह आखरी है control प्लस right arrow दबा के मैं आखरी में आके कुछ लिख दिया ठीक अब आता हूँ मैं सुरुआत में ठीक अब भला किसी में hair power की insert कर देख ठोरो मैं देख लू देखते हैं जी insert होता है या नहीं insert पे click किया यह क्या कह रहा है लंबा चौड़ा अंगरीजी में भासर दे दी आए ठीक है मेरे को उतना तो समझ में नहीं आ रहा है पर इतना समझ में आ रहा है to prevent possible loss of data excel can't shift non blank cell of the पता नहीं क्या इसका कहने का मतलब यह है इसका कहने का मतलब यह है कि जो आखरी में आपका cell है ठीक है वो blank नहीं है इसलिए आप ऐसा काम करो कि उसको delete कर दो तो मैं insert कर दूँगा अब वहाँ पहुँचने के लिए control plus end दबा दो मैं क्या काम किया control end दबा दिया मैं आ गया यहाँ पे ठीक और यहाँ पे आया इसको कर दिया delete ठीक अब फिर से मैं यहाँ पे आया और फिर बड़े ही आसानी के साथ यह तो delete कर दिया गलती से insert कर सकता हूँ ठीक insert हो गया अब फिर से मैं आखरी में आके कुछ लिखता हूँ और फिर जाता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे इसको कर देता हूँ मैं delete ठीक ए देख लिजिए आखरी वाला कॉलम shift हो गया यहाँ पे यह वाला पिछे आ गया मैं तो इसको अंतिम में ही लिखा था ना मैं यहां लिखा था ना आखरी में लिखा था लेकिन उधर वाला एक ठो जो कॉलम है उसको डिलीट करूँगा तो इसमें आके सिफ्ट हो जाएगा ठिक फिर से दिखा रहा हूं आपको ए देख लिजिए इंसर्ट नहीं करना है भई डिलीट करना है हो जाव डिलीट आखरी में आया यह देखिए आगया आई दार रिख्टो आगया है ना सिल कॉलम को या रो को डिलीट करने का सौटकर बटन है कंट्रोल के बाद माइनस दबा दिया तो डिलीट हो गया ठीक है और control के साथ इसमें एक ठो लिख दिया ठीक है control के साथ एक मैं क्या दबाऊंगा plus तो हो जाएगा नहीं नहीं insert होगा जब minus दबाऊंगा तो delete होगा ठीक है delete किया तो इधर आ गया अब इसी को मैं चाहता हूँ कि delete कर दूँ ठीक है और नहीं insert कर दूँ तो control प्लस दबाऊंगा तो एक ठो इंसर्ट होगा आप दूसरा insert नहीं होगा यह देख लिखे होगा वही चीज़ अगर आप यहाँ पे आएं ठीक है यह है यहाँ पे आया plus दबाऊंगा ठीक है तो enter कर दिया insert होगा रोग ठीक है वही minus कर दूँगा तो फिर delete होगा तो control प्लस से insert होगा control minus से delete होगा ठीक तो समद में आ गया delete कईसे होगा insert कईसे होगा और सामने वाले को बेवकुप कैसे बनाएंगा ठीक तो नहीं delete होता है नहीं insert होता है आप क्या काम करना इधर कुछ लिख देना आयसा और इधर आकर करना insert ठीक अब इधर इंसर्ट होगे नहीं रहा है ठीक है अब सामने वाला इधर आकर देखेगा तो खेगा भाई कुछ लिखा हुआ मेरे को देखने ही रहा है उसको थोड़े मालू है कि आपने इसपेस दे दिया है इसे ठीक है अब insert ही नहीं होगा तब बोलिएगा कि तुमरे में दम नहीं है कि तुम एक ठो column insert कर दो लेकिन देख लेना भाई सामने वाला ज्यादा intelligent रहा तो delete बटन दबाएगा और फिर इधर आकर करेगा insert तब insert हो जाएगा ठीक लेकिन delete बटन वो दबाएगा उससे पहले उसका दिमाग खराब हो जाएगा ठीक आगे चले उसके बाद है थोड़ा सा conditional formatting को भी देख लें क्या ये conditional formatting है ठीक है इसका मतलब ये है कि condition के आधार पर format होगा ठीक है जैसे माल लो कि यहां मैं P लिखा तो ये red हो जाए और यहां पे A लिखा तो ये नहीं P लिखूं तो हरा हो जाए और A लिखूं तो red हो जाए ठीक मैं ये चार आम हम कुछ attendance वगर उको manage करेंगे किसी करना तो फिर ये और clear हो जाएगा ठीक है तो यहां पे मैं सिर्फ मैं इस cell को condition में format कर रहा हूँ ठीक है आप लोग और भी condition लेना बहुत सारा यहां पे condition दिया हुआ है आइकन वगर अभी आप set कर सकते हो बहुत कुछ दुनिया बर का काम कर सकते हो ठीक है अब यहां पे मैं आया rules में define करने को बोल रहा है मैं आगया equal वाले rule में ठीक आगया फिर कर रहा हूँ यहां पे मैं ले रहा हूँ format ठीक तो यह क्या बोल रहा है light rate fill with dark rate मैं काता हूँ ठीक है बहुत अच्छा लेकिन rate कम करो जब इसमें हो a ठीक कर दिया ok ठीक यहां पे किया a कर दिया enter हो गया rate ठीक यह देखो अब a मैं किया था तो वो करी दिया ठीक है अब तो है नहीं फिर से मैं आ जाता हूँ इस पे new rule फिल equal to मैं आता हूँ ठीक फिर मैं यहां पे करता हूँ p ठीक अब क्या कर दो green कर दो ठीक लेकिन यही अगर क्या हो छोड़ दो इसको p किया हो गया ऐसा a किया हो गया ऐसा काम कर रहा है बड़ा जवर्जस्ट फिजर है न हो रहा है कंडिशन के आदार पे तो जैसे माल लो absent है तो उसको बोल दो किजी सब को red red कर दो absent है यह present है तो सब को green green mark कर दो तो यह सब techniques है ठीक है अब blank है तो blank blank के लिए भी कुछ कर दो तो क्या कर दे आपका जो मन करे वो कर दो blank के लिए custom murder light मुझा कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि custom murder के लिए यही ले लो बोल रहा है कुछ डालो इसमें value मैं एक थोई space डाल के enter मार दिया एक या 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 ठीक है तो यही सब है और इसमें तो कुछ है नहीं ठीक है तो formatting यही है आपका conditional formatting जैसे यहाँ पर आप यह भी कर सकते हो न कि अगर greater than है तो क्या होना चाहिए equal to है तो क्या होना चाहिए ठीक है मान लो आपके पास अगर 100 उपए से कम है अगर आपके पास 100 उपए से जादा है तो बोलदों की अमीर आद्मी है और 100 उपए से कम है तो बोलदो गरीब आद्मी है ठीक तो मैं गरीब आले पर पहले काम कर लेता है ठीक है क्योंकि लोग गरीब का पूछते नहीं तो मैं पूछ लेता हूँ लेस दिन पर क्लिक किया, बोल दिया मैं हंड्रेड, ठीक, और फिर क्या कर दूंगा, हाँ, कॉस्टम बॉर्डर, क्या हुगा कुछ, समझ में नहीं आया क्या, ठीक है, तो यहां पर सौ मैं कर दिया, ठीक है, अब सौ से अगर, सौ होगा, ठीक है, सौ से अगर नीचे होगा त रेड कर दो, एक कलर ही बदलेगा ना ये भी, रेड में पूरा टेक्स्ट हो जाएगा, ठीक है, यहां पर मैं कुछ भी लिख दूंगा, वेट, वेट, ट्वेट, ट्वेंटी, रेड में हो गया ये, लेकिन वही हंड्रेड अगर कर दूंगा मैं, यह देखिए, ग्रेटर Chint, 100 तो इसको क्या कर दो जी, इसको कर दो, ग्रेन, ठीक, 101, यह हो गया ग्रेन, यह वही है, और इसमें कुछ है नहीं, लेकिन ये कंडिशनल वाला फार्मेटिंग क्लीर है 네, फार्मेटिंग लाल पिलाहरा करना, ये चार्ट वगर बनाना, ये चार्ट वगर भी बनता है वैसे ही ठीक है कंडिशन के आधार पर इसमें कुछ डेटा आपको एंटर करना पड़ेगा और उससे बन जाएगा यह ठीक है एक बच के 51 मिनट हो गया बाकी को कल देख लेते हैं ठीक है ठीक चलो बाकी को कल देख लेंगे